राष्ट्रीय आपातकाल के प्रभाव। तो प्रभाव इफेक्ट्स जो हैं वो अलग-अलग क्षेत्र पर पड़ते हैं। तो सबसे पहले हम इसका जो पहला क्षेत्र है वो देखें कार्यपालिका पर, एग्जीक्यूटिव पर क्या प्रभाव पड़ता है। कार्यपालिका, कार्यपालिका पर इसका इफेक्ट क्या है? तो बहुत सिंपल है, हमने पहले भी आपको बताया कि संघ की कार्यपालिका शक्तिशाली हो जाती है। तो कार्यपालिका में क्या होगा, जो संघ की कार्यपालिका, दो कार्यपालिका होती हैं, तो संघीय कार्यपालिका, संघीय कार्यपालिका क्या हो जाती है, शक्तिशाली। तो इसकी शक्ति का विस्तार हो जाता है राज्य की कार्यपालिका पर, यानी जो प्रदेश हैं, राज्य हैं, राज्यों की कार्यपालिका को निर्देश दे सकती है संघीय कार्यपालिका कि वो अपने कार्यपालक शक्तियों का प्रयोग कैसे करें। तो संघीय कार्यपालिका ये जो है निर्देश दे सकती है। निर्देश किसको, राज्य की कार्यपालिका, राज्यों की कार्यपालिका क्या निर्देश दे सकती है? निर्देश क्या होंगे कि वह अपनी शक्तियों का प्रयोग कैसे करें, अपनी शक्तियों का प्रयोग कैसे करें, यानी जो भी रीति वो बताएगा केंद्र की कार्यपालिका, जैसा तरीका बताएगी राज्य की सरकारें उसी तरीके से काम करेंगी। तो इस तरह से आप क्या कह सकते हो कि केंद्र की कार्यपालिका का विस्तार जो है, शक्तियों का विस्तार राज्य की कार्यकाल कार्यपालिकाओं पर हो जाता है और वही वहाँ बैठ करके निर्देशित करते हैं कि ऐसे ऐसे काम करना है। तो ये कार्यपालिका पर प्रभाव पड़ता है। अब जो सबसे बड़ा एक इफेक्ट पड़ता है वो है विधायिका पे। तो विधायिका पे क्या प्रभाव पड़ता है उसको देखिए। ये तो कार्यपालिका हो गई। अब विधायिका, विधि बनाने का यानी संसद और विधानमंडल में क्या संबंध है उस पे विधायिका। अब विधायिका भी दो होती हैं, दो स्तर होते हैं, केंद्र में होती है संसद और राज्यों में होते हैं विधानसभाएं या विधानमंडल। तो उनमें क्या फर्क पड़ जाता है आपातकाल का, वो देखिए विधायिका के संबंध में। अब देखिए यहाँ पर आपको बहुत अच्छी तरीके से समझना है, बहुत अच्छे क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे और ज़रा सा भी अगर समझ में आप चूके तो गड़बड़ हो जाएगा उत्तर। तीन बातें मैं आपको बताऊंगा, तीनों चीज़ें बिल्कुल स्पष्ट याद रखिएगा, कभी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो <clears throat> विधायिका पर क्या फ़र्क पड़ता है, देखिए सबसे पहली चीज़ आप जान लीजिए कि हमने आपको पहले ही बताया था कि प्रांतों की की इमरजेंसी में एक सरकार के पास में पावर आ जाती है, संविधान एकात्मक हो जाता है। इसका मतलब है जो प्रांतों की सरकारें विधि बनाती हैं, वहाँ की जो विधानमंडल हैं उनकी पावर्स निलंबित हो जाएंगी या समाप्त हो जाएंगी? निलंबित हो जाएंगी, समाप्त नहीं होंगी। तो यहाँ पर जो राज्य के राज्य नहीं राज्यों, कई राज्य हैं ना, राज्यों के जो विधानमंडल हैं, विधानमंडल यानी जहाँ विधानसभाएँ हैं या फिर विधानसभा और विधान परिषद हैं तो विधानमंडल कहलाएगा। राज्यों के विधानमंडल की विधि बनाने की शक्ति, विधि बनाने की शक्ति क्या हो जाएगी? निलंबित हो जाएगी। समाप्त मत लिख देना, निलंबित, स्थगित हो जाएगी। जब तक आपातकाल रहेगा तब तक के लिए निलंबित हो जाएगी। तो फिर राज्यों के कानून कौन बनाएगा? यानी राज्य सूची के विषयों पर आपातकाल दो साल चल सकता है, पाँच साल चल सकता है, तो कौन करेगा वहाँ का कानून का निर्माण? तो संसद करेगी। तो विधानमंडल कानून नहीं बना सकते हैं, फिर संसद बनाएगी। अब संसद अपने कानून तो बनाएगी ही, संघ सूची के विषय पर तो वो ऑलरेडी ही बनाएँगे, अब वो राज्य सूची के विषयों पर भी कानून बना सकेंगे। संसद जो है वो राज्य सूची जिस पे राज्य की विधानमंडल कानून बनाया करती थी, उस विषय पर भी, राज्य सूची के विषयों पर भी कानून बना सकेगी, विषयों पर कानून बना सकेगी। और ऐसे कानून, ये जो संसद राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाएगी आपातकाल के समय में, तो क्या ये हमेशा के लिए रहेंगे? नहीं, ये आपातकाल समाप्त होने के बाद में छः महीने तक रहेंगे। तो ये जो कानून होंगे इस तरह वाले, तो ऐसे कानून या ऐसी विधियाँ, ऐसी विधियाँ आपात काल के बाद छः माह तक प्रभावी रहेंगी, उसके बाद में समाप्त हो जाएँगी, क्योंकि उसके बाद में राज्य खुद उन विषयों पर चाहेगा तो कानून बनाएगा या उसका अपना मर्जी है, छः महीने तक वो प्रभावी रहेंगी। और तीसरी बात, तीन बात हमने बताई थी आपको। पहली तो राज्य के विधानमंडलों की विधि बनाने की शक्ति निलंबित हो गई, तो फिर कौन विधि बनाएगा? संसद बनाएगा। और ऐसी विधियाँ अगर आपातकाल समाप्त हो जाता है तब भी छः महीने तक वैलिड रहेंगी। और तीसरी बात यह है कि हमने आपको अभी बताया था कि जो आपातकाल है वो पूरे देश पर भी लग सकता है और किसी एक प्रदेश या किसी एक प्रदेश के कुछ जिलों में लग सकता है। हो सकता है कि वो राष्ट्र राष्ट्रपति जो है घोषणा कर दे कि नेशनल इमरजेंसी वो ऑल ओवर इंडिया रहेगी, पूरे सभी प्रांतों में, सभी यूनियन टेरिटरीज में, यानी पूरे भारत में रहेगी। हो सकता है कि वो कहें सिर्फ उत्तर प्रदेश में लगेगा, या वो कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के दस जिलों पर लगेगा या बिहार के पाँच जिलों पर लगेगा, तो वो किसी एक क्षेत्र पर भी लगा सकते हैं, आपातकाल आपातकाल लगाया जा सकता है। तो अगर उत्तर प्रदेश के पाँच जिलों पर या उत्तर प्रदेश में आपातकाल लगा हुआ है तो क्या सिर्फ उत्तर प्रदेश के विधानमंडल की विधि बनाने की शक्ति निलंबित रहेगी? क्या उत्तर प्रदेश के ही राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाएगी संसद? क्या वो बिहार, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु के भी संबंधों पर फर्क पड़ेगा? ये एक विचार का प्रश्न है, क्योंकि पूरे भारत में अगर लगा है तब तो ये ठीक ही है। अगर सिर्फ एक ही प्रदेश में आपातकाल लगाया गया है तो दूसरे प्रदेश के साथ कैसा व्यवहार होगा, ये प्रश्न विचारणीय है। तो इसका उत्तर ये है कि जब भी राष्ट्रीय आपातकाल, राष्ट्रीय शब्द पे ध्यान दीजिए, नेशनल इमरजेंसी इसको बोलते हैं, और वो भले ही किसी भी एक एरिया में लगा हो, लेकिन केंद्र और राज्य के संबंध सभी के सभी परिवर्तित हो जाते हैं, यानी संविधान उस समय एकात्मक हो जाता है। और संविधान एकात्मक हो जाएगा तो हर राज्य के विधानमंडल के विधि बनाने के अधिकार केंद्र के हाथ में आ सकते हैं, आ जाते हैं। तो यहाँ पर होगा, लिखेंगे कि यदि आपातकाल, राष्ट्रीय आपातकाल की बात हो रही है, आपातकाल देश के एक भाग में, देश के एक राज्य के एक राज्य या उसके एक भाग में, एक भाग में लगा है, तब भी, तब भी, तब भी संसद की विधि बनाने, संसद की विधायी शक्ति का विस्तार, विधायी शक्ति का विस्तार सभी राज्यों पर होगा, सभी सभी राज्यों पर लागू होगा। इसको जरा समझें। मान लेते हैं कि आपातकाल देश के एक राज्य उत्तर प्रदेश में लगाया गया है या उत्तर प्रदेश के किसी कुछ जिलों में लगाया गया है, बीस जिलों में लगाया गया है, और राज्य सूची के विषय पर अगर संसद कानून बना देती है तो वो ऐसा नहीं होगा कि वो सिर्फ उत्तर प्रदेश के लिए होगा, वह परिवर्तन, वह व्यवस्था सभी प्रदेशों पर लागू होगी। यानी कि संसद जो कानून बनाएगा वो सब प्रदेशों के लिए रहेगा। तो इस तरह से आपको ये तीन बातें आपको विधायिका के संबंध में याद रखनी है। इसी को आप कह सकते हो कि ये चीज़ क्या हो गई, ये कहलाता है एकात्मक संविधान। एकात्मक संविधान।
तो कभी क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि किस परिस्थिति में हमारे देश का संघात्मक संविधान, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन, यूनिटरी कॉन्स्टिट्यूशन में बदल जाता है, एकात्मक संविधान में बदल जाता है, तो आपका उत्तर होगा इमरजेंसी के समय। राष्ट्रीय आपातकाल के समय आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो दूसरा सरकार का स्तर है उसकी विधि बनाने की शक्ति निलंबित हो गई है। तो एकात्मक संविधान का लक्षण है ये। तो इस तरह से हो गया। अब ये तो हमने दो देख लिए, कार्यपालिका का और विधायिका पे क्या फ़र्क पड़ा। अब तीसरा फ़र्क पड़ता है वित्तीय जो मामले हैं देश के। आपको पता है कि भारत में सरकार के दो स्तर हैं, तो राजस्व का भी बंटवारा होता है, करों का बंटवारा होता है, केंद्र और राज्य के बीच संबंध है। बहुत बढ़िया चैप्टर है, मैं उसको कराऊंगा आपको। वहाँ पर बहुत काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको जानने को मिलेंगी और बहुत इंपॉर्टेंट भी है केंद्र राज्य संबंध, जल्दी ही उसका चैप्टर होगा। तो केंद्र और राज्य के बीच में राजस्व का बंटवारा भी होता है, तो इस पर भी फर्क पड़ता है। आपातकाल के समय में राजस्व पर भी फर्क पड़ता है, या आप इसे वित्तीय लिखें कि वित्तीय चीज़ों पर क्या फ़र्क पड़ेगा। वित्तीय, फाइनेंशियल, फाइनेंशियल अंतर क्या आएगा? तो जैसा हमने बताया कि कर का वितरण होता है, तो आर्टिकल तीन सौ, तीन सौ चौवन में ये बात कही गई है। आर्टिकल तीन सौ चौवन में बताया गया है कि राष्ट्रपति चाहे तो, आवश्यक नहीं है, कर सकता है। राष्ट्रपति केंद्र और राज्यों के बीच जो राजस्व का बंटवारा है उसको परिवर्तित कर सकता है, उसको परिवर्तित कर सकता है। राष्ट्रपति क्या कर सकता है? केंद्र एवं राज्य के मध्य राजस्व के वितरण, वितरण को संशोधित कर सकता है, यानी परिवर्तित कर सकता है, परिवर्तित कर सकता है। आवश्यक नहीं है, आवश्यक नहीं है, कर सकता है। अगर उसको लगता है ऐसा करना तो वो कर सकता है। तो इसका मतलब ये है कि मान लेते हैं कहीं पे सौ रुपया में जो है, सौ रुपया में तीस रुपये राज्य को मिलता था और सत्तर रुपये केंद्र के पास रहता था, सत्तर तीस का बंटवारा था या सत्तर राज्य को मिलता था, जो भी बंटवारा सिस्टम है उस पर हम अभी नहीं जाएंगे। तो यहाँ पे जो भी राजस्व का वितरण था केंद्र राज्य के बीच में सिस्टम था, वो उसको परिवर्तित कर सकता है कि अब आप कितने कितने में काम आपको चलाना है। तो ऐसा जो ये किया जाएगा संशोधन, ये कब तक रहेगा? अच्छा, एक चीज़ और जानें कि जब ये चीज़ की जाएगी तो इसको सदन के पटल पे रखा जाएगा, यानी सिर्फ राष्ट्रपति के कह देने मात्र से नहीं होगा, मंत्रिमंडल की मंत्रिपरिषद की सलाह से कर दिया, लेकिन फिर भी इसको सदन में रखा जाएगा पारित होने के लिए। यानी ऐसे निर्णय अगर राजस्व से संबंधित निर्णय होते हैं तो ये सदन के पटल पर रखे जाएंगे, पटल पर रखे जाएंगे। पास कराना पड़ेगा इसको बाद में संसद से, तो पास तो हो ही जाएगा, पास हो जाएगा। इसके बाद में ये कब तक लागू रहेगा? क्या इमरजेंसी में जो परिवर्तन कर दिए जाएंगे वो हमेशा के लिए हो जाएंगे? नहीं, हमेशा के लिए नहीं होंगे। तो अभी इसके पीछे हमने बताया था कि जो विधियां बन जाएंगी, संसद जो कानून बना देगा वो आपातकाल के छः महीने बाद ख़त्म हो जाएंगी। और यहाँ पर जो राजस्व के वितरण में परिवर्तन कर दिया गया वो कब ख़त्म हो जाएगा? क्या वो भी छः महीने बाद ख़त्म हो जाएगा? नहीं। भारत में फाइनेंशियल ईयर होता है, अप्रैल से मार्च तक का होता है, अप्रैल से शुरू होता है, पहले अप्रैल से, और इकतीस मार्च तक जाता है। तो इसमें कहा गया कि जो इस तरह का परिवर्तन है वो आपातकाल जब भी समाप्त होगा, आपातकाल के समाप्त होने, समाप्त होने के वित्तीय वर्ष, किसी किसी वित्तीय वर्ष में ही तो होगा, वित्तीय वर्ष की समाप्ति तक, समाप्ति तक लागू रहेगा, लागू रहेगा। यानी कि अगर आपातकाल किसी वर्ष में, मान लेते हैं 2023 में आपातकाल जुलाई में ख़त्म हो गया, जुलाई में ख़त्म हो गया और वित्तीय वर्ष शुरू हो गया था अप्रैल से, अप्रैल मई जून जुलाई में, जुलाई में आपातकाल ख़त्म हो गया और ये परिवर्तन किया जा चुका था, तो ये परिवर्तन सिर्फ छः महीने नहीं चलेगा, ये मार्च तक चलेगा, मार्च 24 तक चलेगा। और जब तक नया फाइनेंशियल ईयर पहली अप्रैल 2024 से शुरू नहीं हो जाएगा तब तक यही परिवर्तन लागू रहेगा। और जब पहली अप्रैल से अगला फाइनेंशियल ईयर शुरू होगा तब वो निर्णय निरस्त हो जाएगा। तो इस तरह से आपातकाल जिस भी वित्तीय वर्ष में समाप्त होगा उस वित्तीय वर्ष की समाप्ति तक ये परिवर्तन लागू रहेगा। तो ये वित्तीय प्रभाव पड़ता है केंद्र और राज्य के बीच में राजस्व के बंटवारे पर। अब देखिए और क्या प्रभाव पड़ेगा आपातकाल का। तो आपातकाल का लोकसभा और विधानसभाओं के कार्यकाल पर भी पड़ता है। दोनों अस्थायी सदन हैं तो इनका कार्यकाल होता है। तो आप लिख सकते हैं, इसकी हेडिंग रहेगी लोकसभा एवं विधानसभा, विधानसभाओं का कार्यकाल, कार्यकाल टेन्योर क्या होगा लोकसभा और विधानसभाओं का। तो देखिए जब भी आपातकाल की घोषणा हुई मान लेते हैं और उसी समय लोकसभा का कार्यकाल आगे ख़त्म होने वाला था या प्रदेश की विधानसभा का कार्यकाल ख़त्म होने वाला था, तो उसको बढ़ाया जा सकता है। इमरजेंसी के समय में कार्यकाल को बढ़ाया जा सकता है क्योंकि चुनाव कराना संभव नहीं है। तो एक एक वर्ष करके बढ़ाया जाएगा और बार बार बढ़ाया जा सकता है। कार्यकाल क्या कर सकते हैं, एक एक वर्ष करके बार बार बढ़ाया जा सकता है, बढ़ाया जा सकता है। अब ये भी अनिश्चितकालीन है, जब तक आपातकाल रहेगा चुनाव हो नहीं सकता है तो एक एक वर्ष करके बढ़ा सकते हैं। एक वर्ष हो गया, आपातकाल नहीं खत्म हुआ, फिर से बढ़ा दिया एक साल के लिए। तो जब आपातकाल खत्म होगा उसके बाद में छः महीने बाद जो है, छः महीने तक रह सकता है ये बढ़ोतरी, और फिर चुनाव करवाना अनिवार्य है। यानी आपातकाल के समाप्ति के बाद में, आपातकाल की समाप्ति के बाद अधिकतम छः माह तक, अधिकतम छः माह तक कार्यकाल रहेगा, कार्यकाल रहेगा, फिर चुनाव होंगे, फिर चुनाव अनिवार्य है। अगर आज की डेट में कार्यकाल, आपातकाल समाप्त कर दिया गया तो अब लोकसभा में जो बढ़ाया जा रहा था तो मैक्सिमम छः महीने तक हम और बढ़ा हुआ रख सकते हैं कार्यकाल, उसके बाद में चुनाव करवाना पड़ेगा क्योंकि आपातकाल समाप्त हो गया है। तो ऐसा कभी किया गया है? तो बिल्कुल किया गया है। 1975 की इमरजेंसी के समय में दो, दो बार जो है लोकसभा का कार्यकाल जो है बढ़ाया गया था, इसीलिए इलेक्शन अगली सरकार जो है 1977 में आ पाई थी, जबकि वो इकहत्तर से पच-, हाँ सतहत्तर में आ पाई थी क्योंकि दो वर्ष बढ़ा दिया गया था। तो एग्जाम्पल इसका है, आप लिख सकते हैं कि 1975 की जब इमरजेंसी लगाई गई थी, 1975 में दो बार कार्यकाल बढ़ाया गया था, दो बार कार्यकाल बढ़ाया गया था। और ये कब तक चला था? 1977 तक कार्यकाल हो गया था। और 1977 में फिर जो है इंदिरा गांधी की सरकार को पराजय का सामना करना पड़ा इसी इमरजेंसी की वजह से, और विपक्ष बहुत एकजुट हो गया था और फिर एक पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार बनी आज़ादी के बाद में, और मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बने थे और उन्हीं के प्रधानमंत्रित्व काल में जो है अठहत्तर में चवालीसवां संविधान संशोधन किया गया था। तो ये आपने समझ लिया लोकसभा विधानसभा के, विधानसभा पर भी ऐसा ही रहेगा, बिल्कुल एक एक वर्ष करके बढ़ाया जाएगा और लोकसभा में भी। तो ये हो गया। अब जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है इसकी, जो बहुत बार क्वेश्चन पूछी जाती है कि आपातकाल का हमारे फंडामेंटल राइट्स पे क्या प्रभाव पड़ता है। हमने कई चीज़ों को देख लिया, कार्यपालिका को देख लिया, तो बहुत ईजी है। कार्यपालिका में कार्यपालिका का विस्तार विधानसभाओं की कार्यपालिका तक हो गया, वो उनको आदेशित करने लगे। विधायिका का भी देख लिया, वित्तीय भी समझ लिया, कार्यकाल भी समझ लिया। अब हम देखें हमारे मूल अधिकारों पर इसका प्रभाव, राष्ट्रीय आपातकाल का मूल अधिकारों पर प्रभाव।
मूल अधिकारों पर प्रभाव बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत सरल भी है और कठिन भी है। इसको ज़रा समझें कि फंडामेंटल राइट्स पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देखिए, हमको पता है, आपको सबको पता है कि जब भी नेशनल इमरजेंसी की घोषणा होती है तो हमारे फंडामेंटल राइट्स निलंबित हो जाते हैं और निलंबित किए जाते हैं। दोनों बातें हैं, कुछ अपने आप निलंबित हो जाते हैं, कुछ किए जाते हैं। तो उसके लिए दो आर्टिकल्स हैं। अगर आपसे कभी पूछा जाए कि राष्ट्रीय आपातकाल में मौलिक अधिकारों का निलंबन किस अनुच्छेद से रिलेटेड है, तो दो अनुच्छेद का आप नाम लेंगे। एक है आर्टिकल तीन सौ अट्ठावन और एक है आर्टिकल तीन सौ उनसठ। इन दोनों में ही है। आर्टिकल तीन सौ अट्ठावन में जो है कहा गया है कि आपातकाल के समय में आर्टिकल 19, आर्टिकल 19 फंडामेंटल राइट है, छह स्वतंत्रताएँ हैं उसमें। कमेंट करके बताइए आप कि आर्टिकल 19 में हमें कौन-कौन सी स्वतंत्रताएँ प्राप्त हैं, वो भी आप क्रम से बताइएगा, A B C D E करके किस क्रम से हैं वो। तो आर्टिकल तीन सौ अट्ठावन कहता है कि आपातकाल के समय में क्या होगा, आर्टिकल 19 की छह स्वतंत्रताएँ, छह स्वतंत्रताएँ स्वतः समाप्त, समाप्त नहीं लिखेंगे, सॉरी, निलंबित। दोनों ही शब्दों का अलग-अलग मतलब है। समाप्त का मतलब है समाप्त हो गया, निलंबित का मतलब है आपातकाल के समय तक निलंबित, बाद में फिर चालू हो जाएंगे। तो आर्टिकल 19 की छह स्वतंत्रताएं स्वतः निलंबित हो जाएंगी। इनके लिए राष्ट्रपति को घोषणा करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपातकाल की घोषणा हुई उसी तारीख से आर्टिकल 19 की छह स्वतंत्रताएं समाप्त, छह स्वतंत्रताएं कमेंट करिए आप, निलंबित हो जाएंगी। अब इसमें चवालीसवें संविधान संशोधन करके एक बात इसमें बढ़ाई गई है। हमने बताया ना कि चवालीसवें संविधान संशोधन को किया ही इसलिए गया क्योंकि उसके पहले जो इमरजेंसी लगी थी उसमें बहुत सी चीज़ों का दुरुपयोग किया गया था, तो दोबारा ऐसी स्थितियां ना कर पाए सरकार, इसलिए ये सारे प्रावधान किए गए थे। तो इसमें जो है एक चीज़ और बढ़ाई गई कि फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट, चवालीसवें संविधान संशोधन, इसमें क्या कहा गया कि आर्टिकल 19 का निलंबन तभी होगा, होगा जब आपातकाल का आधार, यहाँ सब राष्ट्रीय आपातकाल की बात हो रही है, आप ध्यान रखिएगा। जितना भी चैप्टर में मैंने बताया है सब राष्ट्रीय आपातकाल की बात मैं कर रहा हूँ। नेशनल इमरजेंसी आर्टिकल तीन सौ बावन वाला, जब राष्ट्रीय आपातकाल का आधार बाह्य आक्रमण हो, युद्ध हो, युद्ध या बाह्य आक्रमण हो, यानी कि तीसरा वाला आधार जो है सशस्त्र विद्रोह आंतरिक वाला, उसमें आर्टिकल 19 निलंबित नहीं होता है। आर्टिकल 19 का निलंबन तभी होगा जब राष्ट्रीय आपातकाल का आधार क्या हो, युद्ध हो या बाह्य आक्रमण हो। इसका सीधा मतलब है कि सशस्त्र विद्रोह के कारण अगर नेशनल इमरजेंसी लगाई जाती है तो फिर ये आर्टिकल तीन सौ अट्ठावन स्वतः चालू नहीं होगा। अब बात करते हैं आर्टिकल तीन सौ उनसठ की। तो तीन सौ उनसठ में क्या है? तीन सौ उनसठ में यहाँ आर्टिकल 19 की बात की गई थी। यहाँ पर आर्टिकल 19 के अतिरिक्त, आर्टिकल 19 के अतिरिक्त फंडामेंटल राइट्स का निलंबन दिया गया है, फंडामेंटल राइट्स का निलंबन। तो एक ही में सब क्यों नहीं दे दिया गया? तो यहाँ पर देखिए स्वतः शब्द को आप ध्यान दीजिएगा, ये स्वतः निलंबित हो जाते हैं। आर्टिकल 19 के अतिरिक्त जो अन्य फंडामेंटल राइट्स हैं, आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल जो है बत्तीस तक के जो टोटल हैं, उसमें से किन किन चीज़ का निलंबन किया जाएगा वो अतिरिक्त में आ गया। तो आर्टिकल 19 के अतिरिक्त जो फंडामेंटल राइट्स का निलंबन है ये स्वतः नहीं होगा, इसके लिए राष्ट्रपति जो है वो घोषणा करेंगे, आदेश निकालेंगे। तो यहाँ पर राष्ट्रपति आदेश निकाल करके, राष्ट्रपति आदेश द्वारा किसी एक या सभी का निलंबन कर सकते हैं, निलंबन कर सकते हैं। यानी कि वहाँ पर तो स्वतः हो जाता है और पूरे आर्टिकल 19 की छह स्वतंत्रता का हो जाता है। यहाँ पर क्या होगा कि पहले आपातकाल की घोषणा हुई, उसके बाद अगर राष्ट्रपति को लगता है कि और ज़्यादा फंडामेंटल राइट्स को निलंबित करने की ज़रूरत है तो राष्ट्रपति एक आदेश निकालेंगे और उसमें बताएंगे कि कौन-कौन से फंडामेंटल राइट्स का निलंबन किया जाएगा। यानी कि ऐसा नहीं कि सब के सब, वो कह देंगे कि आर्टिकल पंद्रह को कर रहे हैं, आर्टिकल पच्चीस को कर रहे हैं, आर्टिकल चौबीस को कर रहे हैं, जो भी वो करना चाहें उनकी इच्छा पर है। तो आदेश जारी करके वो एक या सभी फंडामेंटल राइट्स का निलंबन कर सकते हैं। और जो सबसे मेन बात है वो आप यहाँ पर ध्यान रखें कि यहाँ पर फंडामेंटल राइट्स निलंबित नहीं होते हैं, बल्कि न्यायालय जाने का अधिकार निलंबित होता है। तो यहाँ पर फंडामेंटल राइट्स के प्रवर्तन के लिए, प्रवर्तन हेतु न्यायालय जाने का अधिकार निलंबित होता है, निलंबित होता है। अधिकार बने रहेंगे आपके, लेकिन आप न्यायालय नहीं जा सकते हैं, यानी कि वो मौलिक अधिकार नहीं रहेगा, सामान्य अधिकार की तरह हैं। आप यूज करिए, लेकिन अगर सरकार की कोई विधि ऐसे समय में जो विधियां बनेंगी, अगर वो फंडामेंटल राइट्स का हनन करती हैं तो आप फिर न्यायालय नहीं जा सकते हैं। अधिकार बने रहेंगे आपके, ख्याल रखा जाएगा, लेकिन यदि हनन होता है तो न्यायालय नहीं जा सकते हैं। अब ऐसी विधियां जो बनेंगी इस दौरान, इमरजेंसी के दौरान, वो कब तक लागू रहेंगी? तो जैसे ही आपातकाल समाप्त हो जाएगा वैसे ही विधियां समाप्त हो जाएंगी, और यहाँ पर जैसे ही आदेश वापस ले लिया जाएगा वैसे ही वो विधियाँ जो उनका उल्लंघन करती थी इमरजेंसी में, वो सब समाप्त हो जाएंगी। यानी आपातकाल के समाप्ति के बाद विधियाँ समाप्त हो जाएंगी। इस तरह से आपातकाल के बाद जो विधियां हैं जो फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन कर रही हैं, विधियां समाप्त हो जाएंगी। जो फंडामेंटल राइट्स का अतिक्रमण करती हैं, अतिक्रमण करती हैं, क्योंकि जैसे ही आपातकाल ख़त्म होगा वैसे ही आर्टिकल तेरह प्रभावी हो जाएगा। और आर्टिकल तेरह क्या कहता है कि वह सभी विधियां जो फंडामेंटल राइट्स का अतिक्रमण करेंगी और जिस सीमा तक करेंगी वो सभी निरस्त मानी जाएंगी। तो जैसे ही आपातकाल समाप्त होगा वैसे ही वो फंडामेंटल राइट्स का अतिक्रमण करने वाली विधियां समाप्त हो जाएंगी। तो अब एक क्वेश्चन आ जाएगा कि क्या तब यदि इन विधियों की वजह से किसी का फंडामेंटल राइट्स का नुकसान हुआ है तो क्या तब वो न्यायालय जा सकता है बाद में? नहीं, तब भी नहीं जा सकता है। यानी विधियों द्वारा किए गए कार्य से अगर किसी का कोई वंचन हुआ है तो बाद में उसे चुनौती नहीं दी जा सकती है। तो क्योंकि वो आपातकाल के समय में वैसा करना ज़रूरी था, तो आपातकाल के बाद में विधियां अतिक्रमण करती हैं वो समाप्त हो जाएंगी, लेकिन विधि द्वारा, यहाँ लिख लें, लेकिन विधि द्वारा यदि एफआर का वंचन हुआ है, वंचन हुआ है तो बाद में भी चुनौती नहीं दी जा सकती, बाद में उसे चुनौती नहीं, यानी कि आप कह सकते हो कि उस विधियों के द्वारा किए गए कार्य वैलिड रहेंगे और बाद में उन्हें आप इस आधार पर चुनौती नहीं दे सकते हैं कि इस कानून की वजह से हमारा फंडामेंटल राइट्स का हनन हुआ, तो बाद में चुनौती नहीं दी जा सकती। तो ये हो गया हमारे मूल अधिकारों पर इसका जो इफ़ेक्ट पड़ता है राष्ट्रीय आपातकाल का, उसको हमने समझ लिया। अब एक चीज़ यहाँ पर और आती है कि आर्टिकल 19 की हमने बात कर ली, 19 के अतिरिक्त की बात कर ली। अब दो आर्टिकल यहाँ पर आपको और जानने हैं जिनको ना तो स्वतः और ना तो राष्ट्रपति के आदेश से निलंबित किया जा सकता है, वो है आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21। तो यहीं पर कहीं पर नोट करेंगे आर्टिकल 20 और 21। आर्टिकल 20, आर्टिकल 21 का निलंबन नहीं किया जा सकता, निलंबन नहीं। ये मोटा मोटा कहीं लिख लीजिए कि आर्टिकल 20, आप कमेंट करें इसमें क्या है, आर्टिकल 21 में क्या है। तो ये दो आर्टिकल आपातकाल के समय ना तो स्वतः और ना ही राष्ट्रपति के आदेश से किसी भी तरीके से, यानी ना तो तीन सौ अट्ठावन ना तो तीन सौ उनसठ का प्रयोग जो है आर्टिकल 20 और 21 पे नहीं किया जा सकता है। तो ये दो सुरक्षित रहते हैं सभी परिस्थितियों में। तो ये हो गया हमारे राष्ट्रीय आपातकाल में मूल अधिकारों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अब देखिए राष्ट्रीय आपातकाल भारत में कब कब लगाया गया है तो वो भी आप जान लें। तो तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया है, तीन बार। अब तक देश में तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा चुकी है, यानी आर्टिकल तीन सौ बावन का प्रयोग तीन बार हो चुका है। एक तो हुआ था उन्नीस सौ, पहला हुआ उन्नीस सौ बासठ में। उन्नीस सौ बासठ में कब हुआ? चीन का आक्रमण हुआ। जब चीन का आक्रमण हुआ उन्नीस सौ बासठ में राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया और ये आपातकाल समाप्त नहीं हो पाया था। 1965 में पाकिस्तान से युद्ध शुरू हो गया, तो दोबारा राष्ट्रीय आपातकाल घोषित करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। वही पैंसठ वाला, वही जो बासठ वाला चल रहा था वही आगे कंटिन्यू रहा और ये कब तक रहा? उन्नीस सौ अड़सठ तक। इसी में उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान का युद्ध भी हो गया, इसी में पाकिस्तान से युद्ध। तो देखिए दोनों के आधार एक ही थे, इसीलिए दोबारा घोषित करने की ज़रूरत नहीं थी। उन्नीस सौ बासठ में घोषित किया गया, वो अभी चल ही रहा था, उसी में 1965 में पाकिस्तान का युद्ध शुरू हो गया, तो वो वही कंटिन्यू रहा एक ही बार वाला, और उन्नीस सौ अड़सठ तक जो है यही चलता रहा। उन्नीस सौ अड़सठ में जाके इसको समाप्त किया गया। तो ये एक बार हुआ। दूसरी बार कब घोषित किया गया? तो दूसरी बार 1971 में घोषित किया गया था, सेकेंड 1971 में फिर पाकिस्तान से जो बांग्लादेश वाला मामला था, पाकिस्तान से युद्ध शुरू हुआ और 1971 में नेशनल इमरजेंसी घोषित की गई आर्टिकल तीन सौ बावन के आधार पर। और ये चल ही रहा था तो ये कंटिन्यू हुई था और 1975 में फिर एक घोषणा हुई, वो हुई आंतरिक अशांति के आधार पर। अब देखिए यहाँ पर आप फिर कह सकते हैं कि यहाँ पर जब एक चल रहा था तो दूसरा नहीं घोषित करा गया था, लेकिन यहाँ दूसरा क्यों घोषित किया गया, यहाँ पे काउंटिंग थ्री आ गई। तो ये अभी समाप्त नहीं हुआ था, ये नेशनल इमरजेंसी चल ही रही थी इकहत्तर वाली, उसके बाद ये 1975 में आंतरिक अशांति की घोषणा कर दी गई। तो यहाँ कारण दो थे, यहाँ बाह्य कारण था, ये आंतरिक कारण था, इसलिए तीसरा ये माना गया। और ये दोनों ही जा कर के 1977 में इंड किए गए, ये दोनों ही जो है 1977 तक चले। तो इस तरह से तीन बार, तीन बार जो है नेशनल इमरजेंसी की घोषणा की गई, जिसमें से दो बार बाह्य कारण थे और एक बार जो है वो आंतरिक आपातकाल है, आंतरिक कारणों से लगाया गया था। अब देखिए यहाँ पर हमने आंतरिक अशांति शब्द का प्रयोग किया है, इंटरनल डिस्टरबेंस का प्रयोग किया है, क्योंकि 1975 में सशस्त्र विद्रोह शब्द नहीं आया था तो उसका कारण आंतरिक अशांति बताया गया था। बाद में 1978 में जब चवालीसवां संविधान संशोधन से आंतरिक अशांति को हटा दिया गया और सशस्त्र विद्रोह रख दिया गया उसकी जगह पर, और इसके बाद में इसकी जांच करने के लिए एक आयोग बनाया गया था, शाह आयोग। शाह आयोग ने रिपोर्ट दी कि ये जो घोषणा की गई थी ये तर्कसंगत नहीं थी, और तभी शाह आयोग की सिफारिश में ही जो है जोड़ा गया था चवालीसवें संविधान संशोधन में कि मंत्रिमंडल की लिखित परमिशन, लिखित सलाह की ज़रूरत अनिवार्य है, और उसको फिर चवालीसवें संविधान संशोधन में शामिल भी कर लिया गया। तो ये चीज़ समझी आपने। हमने यहाँ पर आपातकालीन उपबंधों में एक को समझ लिया है जिसको नेशनल इमरजेंसी कहा जाता है। ये काफ़ी बड़ा टॉपिक था और इसके बहुत से आयाम थे। इसके बाद में हम जो अगला चैप्टर है वहाँ पर हम राष्ट्रपति शासन को पढ़ेंगे और देखेंगे तीन सौ छप्पन और तीन सौ पैंसठ जो दोनों ही संवैधानिक विफलता की बात करते हैं उनमें क्या अंतर है और राष्ट्रपति शासन क्या है और उसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, और वित्तीय आपातकाल 360 आर्टिकल उसको भी हम साथ में ही डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं एक और बेहतर क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।